दोस्तों, आज एक झलक बढ़ते हुए सैन्य शक्ति चीन की पर बात करेंगे और चीन किस तरह से अमेरिकी साम्राज्यवाद या अमेरिकी सैन्य शक्ति को टक्कर देने में सक्षम होता जा रहा है, इस पे हम बात करेंगे। जहां तक अमेरिका की बात है, अमेरिकी जनरल ने कहा कि चीन के जो सीलो हैं, सीलो यानी वह जमीन में बनाते हैं जहां मिसाइल स्टोर करते हैं और वहीं से मिसाइल लॉन्च भी करते हैं, और खासकर सीलो वह उस तरह के मिसाइल स्टोर करते हैं जिनके वॉरहेड न्यूक्लियर वेपन होते हैं, यानी न्यूक्लियर अटैक करना हो तो वहां से करते हैं, आपने फिल्मों में देखा होगा। और उनके हिसाब से दो या तीन वर्ष पहले चीन के पास 20, 25 या 30 सिलोज रहे होंगे, जो एक साल पहले करीब 210 हुए। और अभी अमेरिकी गुप्तचर विभाग ने या सैटेलाइट से ऐसे पता लगाया है कि चीन 200 और सिलोज बना रहा है और, और अमेरिकी जनरल कहते हैं कि यह बहुत परेशान करने वाला है। दो चार दस पचास जहां तक पता हो उसका हम काउंटर कर सकते हैं, हम उसे वहीं पर रोक सकते हैं, उसे तबाह कर सकते हैं। लॉन्च होने के बावजूद भी हम अपने रेडार से O T H over the horizon अमेरिकी एयर स्पेस में घुसने से पहले हम उसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं, डिटेक्ट कर सकते हैं, इंटरसेप्ट करके डिस्ट्रॉय भी कर सकते हैं। लेकिन इस तरह सैकड़ों की संख्या में हो तो हम शायद ना कर सके। यह उनके परेशानी का कारण है। इसके एडिशन में जो न्यूक्लियर पावर है अपने केवल जमीन में ही रख के नहीं रखते हैं, ये न्यूक्लियर वेपन सबमरीन में भी रखते हैं। यानी सबमरीन घूमता हुआ है पानी के अंदर में, अपना जगह बदलता है, आप यदि डिटेक्ट भी करते हैं तो लगातार उसको शायद डिटेक्ट ना कर पाए और वहां से न्यूक्लियर वेपन लॉन्च कर सकते हैं। हवाई जहाज से तो कर ही सकते हैं, यानी by land, by air, by sea कर सकते हैं। अब चीन ने जो एक्सपेरिमेंट किया, हालांकि चीन ने उसको नकारा है, अमेरिकी दावों को खारिज किया है, लेकिन इसके बावजूद इसमें सच्चाई लगती है। चीन ने हाइपरसोनिक वेपन के साथ साथ हाइपरसोनिक स्पेस मिसाइल लॉन्च की है। इस पे आता हूं। अभी हम थोड़ी पीएलए की बात करें। पीएलए पीपुल्स लिबरेशन आर्मी, जिसके कई भा-, भाग हैं, कई अंग हैं, PLA air force, PLAAF, PLA navy, और भी कुल इसके पांच हिस्से हैं, जिसकी शुरुआती दौर में इनकी कहावत होती थी मिलेट प्लस राइफल्स हमारे जीतने के लिए काफ़ी है। मिलेट यानी बाजरा, यानी खाने के लिए पेट में, चीनियों के पेट में कुछ हो चीनी सैनिकों के, और लड़ने के लिए राइफल हो कंधे पे हो तो हम कोई भी जंग जीत सकते हैं। और 20 लाख से बड़ी आबादी थी उनकी संख्या। वह चीनी आर्मी, वह Chinese Military आज स्पेस में पहुंच चुकी है।
cyber वॉरफेयर करने की क्षमता रखती है। रोबोटिक्स वगैरह भी पुराने जमाने के हो गए। उनके हवाई जहाज, उनके टैंक, उनके सबमरीन्स, ये सब काफी आधुनिक होने के बावजूद वह एक नए क्षेत्र में जा चुके हैं लड़ने के लिए। फिफ्थ जनरेशन वॉरफेयर या सिक्स जनरेशन वॉरफेयर में जा चुके हैं और जहां से कि अमेरिकी सैनिक परेशान हो रहे हैं। उसमें हम आते हैं। इसके पहले एक छोटी सी बात बताऊं, जब डेंग शियाओपिंग आए थे सत्ता में माओ सेतुंग के मरने के बाद से, तो उन लोगों का जो थ्रस्ट था कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना का, उनका मुख्य रूप से था इंडस्ट्रियलाइजेशन, यानी चीनी आर्थिक संपन्नता को बढ़ाने के लिए इंडस्ट्री को बढ़ाएं, किसी भी समाजवादी देश को करने के लिए करते हैं। हालांकि चीन समाजवादी देश है या नहीं, यह मैं आप पे छोड़ता हूं। साइंस एंड टेक्नोलॉजी का विकास करना, 1990 तक, उसके आसपास तक चीन तकरीबन उतना ही विकसित था जितना भारत था। जीडीपी हो, साइंस टेक्नोलॉजी हो, मिलिट्री हो, छोटा थोड़ा सा आगे रहा हो, लेकिन उसके बाद से अचानक ही काफी तेजी से बढ़ा है, जिसकी चर्चा मैंने इंडिया टुडे कॉन्क्लेव में होने वाले चर्चा पे की थी कि 90 के बाद से कैसे, खासकर 2000 के बाद से पिछले दो दशकों में चीन बहुत तेजी से आगे बढ़ गया है। और पाश्चात्य एक्सपर्ट सबका कहना है, चाहे इकोनॉमी में हो, मिलिट्री में हो, कि चीन ने हमें चौंका दिया है। चलिए, जो भी चीन ने किया लेकिन वो बढ़ गए। Economic, economic growth and world market यह था, लेकिन उनका जो थ्रस्ट एरिया था उसमें मिलिट्री नहीं था, जो भी कारण रहा। और जब आज के general secretary communist party of China के शी जब आए तो उनका थ्रस्ट एरिया इन सब के अलावा मिलिट्री उसमें प्रमुख हो गया। यानी 2012-13 के बाद से, यानी 8-9 वर्ष में चीन ने इस क्षेत्र में भारी विकास किया है। चीनी जहां लगते हैं वहां छोटा मोटा विकास नहीं करते, भारी विकास करते हैं। तो यह कमाल है शी जिनपिंग का। और अगले वर्ष फिर से जनरल सेक्रेटरी का चुनाव होने वाले, यानी एक साल उनके पास और है, और हर तरह से लगता है कि वो अगले 5 साल के जरूर चुने जाएंगे, यानी 6 वर्ष उनके हाथ में है और कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के हाथ में है कि वह चीन के मिलिट्री को, चीन के इकोनॉमी को, चीन के लीडरशिप को किस दिशा में लेके जाएंगे, वो हमें खुलेआम दिख रहा है। और इससे अमेरिका और परेशान है। और अमेरिका इसके खिलाफ क्या कर रहा है, तो एशिया पैसिफिक में अपने नेवल एक्टिविटीज बढ़ा रहा है, पूरे विश्व में होने के बावजूद भी साउथ चाइना जिसमें प्रमुख है, ताइवान है, ताइवान पर चीन की अच्छी खासी नजर है और ताइवान की किसी भी एक्टिविटी का वह विरोध करता है जिसमें ताइवान अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषणा, घोष-, घोषित करने की बात करता है। चीन के हिसाब से ताइवान उसका हिस्सा है और रीयूनियन ही एकमात्र उपाय है। और एक अनुमान के हिसाब से 2025 तक चीन सैन्य शक्ति से उस पर आक्रमण करके उसे अपने अंदर कर सकता है। अमेरिका इसके अलावा जैसे उसने ऑकस यानी अमेरिका, यूके और ऑस्ट्रेलिया ने मिलकर जो इस क्षेत्र बनाया है, मुख्य रूप से था कि फ्रांस की जो संधि थी बिलियन डॉलर सबमरीन के ऊपर, न्यूक्लियर सबमरीन के ऊपर ऑस्ट्रेलिया से उसको खत्म करके अमेरिका और इंग्लैंड घुसना चाहते थे और उसमें सफल रहे। लेकिन जो भी रहा हो, क्वाड है जिसमें भारत भी है, फाइव आईज तो पहले ही से था, और बहुत सारे ऐसे संधि हैं, ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है, ज्वाइंट नेवल एक्सरसाइजेस हैं जो बढ़ा रहा है। साथ साथ यह भी आपको बताऊं कि तकरीबन एक दशमलव तीन, one point three trillion US dollar अभी के राष्ट्रपति बाइडेन ने दिए हैं साइबर एंड न्यूक्लियर वॉरफेयर को समृद्ध करने के लिए। आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितनी हताशा है अमेरिकी मिलिट्री में और किस तरह से वो चीन की बराबरी करने के लिए, जी हां, वो पीछे हो गए हैं कि कोशिश कर रहे हैं और पूरी की पूरी वह कोशिश भी कर रहे हैं कि ताइवान को भी ऑस्ट्रेलिया के साथ साथ आर्म्स से पूरी तरह लैश कर दे। आर्म्स से लैश करने का मतलब होता है कि उसमें मुनाफा भी करे। वैसे बड़ा बुरा उनका अनुभव रहा है अफगानिस्तान में, जहां 80 बिलियन डॉलर के सैन्य उपकरण को छोड़कर उन्हें भागना पड़ा। वैसे ये कम रहा है, काफी पहले 1970 के दशक में वियतनाम में ऐसी बातें हुई थी। चलिए वापस चीन पे आते हैं, जिनकी मैंने हाइपरसोनिक मिसाइल्स और हाइपरसोनिक वेपन्स की जो एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं 2019 से, और उसमें खासकर डी एफ सेवेंटीन पे है, जिसपे यूएस जनरल ने कहा कि इसकी तुलना वह एक्स यूएसएसआर में स्पुतनिक लॉन्च पे हुआ था। स्पुतनिक जो रॉकेट या सैटेलाइट जो लॉन्च किया था उन्होंने उन्नीस सौ संतानवे, उन्नीस सौ सत्तावन में, 1957, उससे तुलना कर रहे हैं। यानी चीन एक, एक छलांग लगा रहा है उस दिशा में जहां से कि यूएसए को भारी खतरा होने का संदेशा है या अंदेशा है, और वह खुलेआम नजर आ रहा है। जहां तक क्लासिकल वॉरफेयर की बात है, प्लैफ के पास यानी उसके एयरफोर्स के पास, चीन के पास ढाई हजार से अधिक फाइटर एयरक्राफ्ट है, माफ कीजिएगा टोटल ढाई हजार एयरक्राफ्ट है, जिसमें दो हजार कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है, जिसमें स्टेल्थ भी हैं और दूसरे तरह के भी हैं। और साथ साथ इसके मैं बताऊं कि इस तरह के वेपन का उसने बेचना भी शुरू किया है, जिससे मुख्य रूप से पाकिस्तान, बांग्लादेश, अल्जीरिया है, और यूएवी यानी ड्रोन से बेचना उसने शुरू किया है। मुनाफे के लिए है, निश्चित रूप से इसमें कोई संदेह नहीं है, जिसमें यूएई एंड सऊदी, सऊदी जिसका उपयोग कहां कर रहे हैं आप देखिएगा। हाइपरसोनिक वेपन के साथ साथ इन जो पुराने ढर्रे के जो वेपन है जिनका वो मॉडर्नाइजेशन भी कर रहे हैं, उसे छोड़ नहीं रहे, चाहे वह उस चीन का नेवी हो, एयरफोर्स हो, आर्मी हो, उसके टैंक हो, उसके सबमरीन हो, इस सब के बावजूद यानी उन्हें पता है कि यदि वह क्षेत्रीय शक्ति से वह पूरे विश्व के शक्ति ग्लोबल पावर बनना चाहते तो उन्हें उन क्लासिकल वेपन्स की भी जरूरत पड़ेगी। और इसके कारण हाइपरसोनिक वेपन जिसकी मैं चर्चा कर चुका हूं, यानी स्पेस रेस में वह आगे बढ़ने को तैयार हैं। cyber वॉरफेयर जरूर इसके बारे में पढ़िएगा, इंफॉर्मेटिव वॉरफेयर एंड जितने भी आजकल के लेटेस्ट वॉरफेयर हैं उसमें वह आगे बढ़ रहे हैं। यह केवल अमेरिका ही के लिए नहीं बल्कि भारत के लिए भी खतरे की घंटी है। भारत से तो खैर बहुत आगे निकल चुका है, लेकिन यह खतरे की घंटी है। और इस सब के कारण उसकी जो टेक्निकल नो how है और इकोनॉमिक प्रोवेस जो है, जो पावर है, उसके पीछे यह बनता है। और उसकी पूंजी, निवेश पूंजी जो पूरे विश्व भर में जा रही है, उसके रक्षा के पीछे पीछे इसका पहुंचना जरूरी है, क्योंकि अफ्रीका के कई देशों में जहां तख्ता पलट हो रहा है, जैसे सूडान और भी कई देश हैं, बोलीविया में कुछ समय के लिए हुआ था, और जहां चीनी निवेश लगा है वो सब का सब उलटफेर हो जाएगा तो चीन क्या करेगा? इसके पीछे आप सोच सकते हैं कि यह पॉलिटिकल थॉट प्रोसेस है और यह जरूरी है। चलिए, जिस हाइपर सोनिक की मैं बात कर रहा था उसमें जो नया चीज आया है, जो चीन ने किया है, जिसमें मैं आना चाहता था, बात करना चाहता था, fractured orbital bombardment system. Frac fractual मतलब हुआ कि जो स्पेस में डाला गया उसका री एंट्री उस व्हीकल का, जिस पे भी यह मिसाइल जा रहा है, जिसमें न्यूक्लियर वेपन है उसको लेके जा रहा है, उसका री एंट्री यानी वापस आना है। वो परमानेंट वहां नहीं घूम रहा है, वह फायर एंड फॉरगेट नहीं बल्कि वापस आएगा। मुख्य रूप से हाइपरसोनिक ग्लाइड व्हीकल है और यह करीब 60 किलोमीटर पृथ्वी से ऊपर पे यह ऑर्बिट करेगा। और इसकी खास बात यह है कि यह मैन्यूवर करेगा अनप्रिडिक्टेड डायरेक्शन में, अनप्रिडिक्टेड स्पीड के साथ। और इसलिए अभी तक जो अमेरिका का जो भी प्रतिरक्षात्मक जो इसके उपाय थे कि इसे कैसे रोका जा सके, over the horizon, airborne radar जितने भी थे ताकि उसको <clears throat> detect करे, इंटरसेप्ट करे और डिस्ट्रॉय करे, वह खत्म हो गया। और री एंट्री के बाद से स्पेस से जो आएगा वहां से जब तक ये डिटेक्ट करेंगे इतना शॉर्ट टाइम मिलेगा कि तब तक यह न्यूक्लियर वेपन जो है अपने आप को अपने टारगेट के पास जाकर एक्सप्लोड कर चुका रहेगा। यह स्थिति भयानक है। इसके पीछे जिस इकोनॉमी की बात कर रहा था मैं, मिलिट्री बजट 2021 में थोड़ा सा हिंट दूं आपको, करीब 210 बिलियन डॉलर डॉलर है चीनी रक्षा का। अंदाजा के लिए आपको बताऊं कि भारत का 18 बिलियन है और यूएसए काफी है 700 बिलियन, ऐसा नहीं कि बहुत कम है। और इससे काउंटर में जो 1.3 ट्रिलियन डॉलर की मैंने बात की वह अलग से है। जी हां, तो यह जहां तक hypersonic fractual orbital bombardment system, orbital bombardment system orbit कर रहा है पृथ्वी के उस पे, स्पेस में जहां तक उसकी पहुंच है, चाइना नंबर टू है, नंबर वन पे रशिया है। अमेरिका अभी तक वहां नहीं पहुंच सका है। आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अमेरिकी थिंक टैंक, अमेरिकी मिलिट्री क्या सोच रही है। जो अभी तक deterrence था, America versus rest, America NATO versus Russia and China, वह अब चाइना के पक्ष में टिल्ट हो चुका है। यह स्थिति खतरनाक है जिसके बारे में मैं आपको बताना चाहता था। यानी आर्म रेस का एक नया दौर शुरू हुआ और यह <clears throat> चीन के एक विशेषज्ञ से पूछा गया कि क्या आप न्यूक्लियर आर्म रेस में अमेरिका से पीछे हैं, आगे हैं, बराबर है? उन्होंने मजाक बनाया था कि क्या बात कर रहे हैं, हम अमेरिका से भला इस पे क्यों रेस करेंगे? अमेरिका के पास हो सकता है इतने न्यूक्लियर वेपन्स हो कि चीन को कम से कम दस बार बर्बाद कर दे। हां, हमारी कोशिश यह है कि हम केवल एक बार अमेरिका को बिना संदेह के बर्बाद कर दें। जी हां, और उस पर आगे खर्च करने की क्या जरूरत है, यानी इस क्वालिटी को बढ़ाएं। लेकिन साथ साथ जो चीनी थिंक टैंक के हेड है हु, वह कहते हैं कि क्वालिटी तो ठीक है लेकिन क्वांटिटी की जरूरत है। अब आप यदि सूडान जाते हैं, सीरिया जाते हैं, तो आप न्यूक्लियर पावर लेकर थोड़ी जाइएगा, वहां क्वांटिटी की जरूरत पड़ेगी। जहां चीनी सैनिक पहुंचेंगे, ताइवान और दक्षिण में भारत के सीमा से लगे हुए लद्दाख हो, अरुणाचल प्रदेश हो, उसका विकास करने के लिए संख्या विजय, यानी चीन हर तरफ से आगे बढ़ रहा है। और एक नए आर्म रेस, वैश्विक बाजार का नए तरह से बंटवारे का संदेश, बड़ी भयानक भीषण। यह सीधे की सीधे लड़ाई के द्वारा होगा, साइबरनेटिक्स के द्वारा होगा, कंप्यूटिंग के नए मेथड जो आ रहे अभी तक नहीं शुरू हुए हैं उससे होगा, या इनडायरेक्ट होगा, थर्ड फ्रंट पे कहीं जाके लड़ाई होगी किसी और देश में, टेररिज्म के थ्रू होगा, कहना मुश्किल है। चलिए साथियों, आप सोचिएगा जरूर, लेकिन चलते चलते यह बता दूं कि ब्रिक्स, जिसका भारत और ब्राजील भी पार्ट था, आज से आठ दस वर्ष पहले ही इसने सोचा था कि इंटरनेट के जरिए जो साइबरनेटिक हो रहा है, जिसमें चीन आगे बढ़ चुका है, अमेरिका का तो खैर आधिपत्य पहले था ही था, क्यों ना हम अपना अलग से पांचों देश मिलकर हम एक इंडिपेंडेंट स्टैंड बाई बनाए, जिसमें ईरान भी शामिल होने वाला था। इसके प्रति घात करने में सबसे पहले हम लोगों ने किया, इसको खत्म किया, और बाद में ब्राजील ने भी कर दिया। ब्राजील के द्वारा ही यह प्रस्तावित था और ब्राजील के जो नए राष्ट्रपति आए, अमेरिका के चाटुकार, अमेरिका ने प्रवेश करके वहां खत्म किया।
और आज इस साइबरनेटिक्स वॉरफेयर में चीन के सामने यदि पूरी विश्व ठूठ होता हुआ यदि नजर आए, ऐसा नहीं कि अमेरिका वापसी ना करे, हो सकता है, यह तो युद्ध की बात है, कोई भी जीत सकता है, लेकिन कम से कम भारत में जरूर खलेगा कि पिगासस जैसे छोटी चीज के लिए हम इजराइल जैसे पिद्दी देश के पीछे भाग रहे हैं, यह ना होता। धन्यवाद साथियों।